Hey guys welcome back to my channel. तो आज एक reactionvideo है एक और। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो लिंक पॉपअप हो रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए एंड सी that video. ये वीडियो कैरी की एक और वीडियो है जो I think ये वीडियो सबको देखनी चाहिए, बच्चे बच्चे को देखनी चाहिए, because ये सब चीज़ें जो फेस करते हैं ये सब लोग फेस करते हैं एंड पेरेंट्स को स्पेशली देखनी चाहिए ये video. And it's a good video and I hope you like this. Like, subscribe and comment to my channel and follow me on Instagram. मेरा लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ रहा होगा, तो फॉलो that.
तो कैसे हैं आप लोग? आज ना तो हम किसी इंसान की बात करेंगे, ना ही पशु की, ना पक्षी की। आज हम बात करेंगे एक समय की, टाइम पीरियड। एक ऐसा टाइम पीरियड जिससे हर कुड़ी और मुंडा सहता है। नहीं नहीं नहीं, मैं प्यूबर्टी की बात नहीं कर रहा हूं। किसके कंचे कितने बड़े हो रहे हैं मुझे जानने का कोई शौक नहीं है। खैर आज मैं बात करने जा रहा हूं एग्जाम्स की, परीक्षा।
पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा।
इस समय की शुरुआत होती है एक साधारण दिन से, जब सब लोग अपनी क्लास में बैठकर वही बकचोदी पेल रहे होते हैं। फिर अचानक से कंडक्टर या फिर पोछा मारने वाली आंटी अपनी थूत पे अजीब सी शैतानी मुस्कुराहट चढ़ाकर एक पेपर का बंडल लाते हैं और वो पेपर क्लास में एक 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 बच्चे को मिलता है। इस पेपर को हम प्राचीन भाषा में कहते हैं डेट शीट। डेट शीट मिलते ही सबका तुम्हें देखने का नजरिया बदल जाता है। तुम एक पढ़ाई करने वाली वस्तु की तरह देखे जाते हो जिसका पूरे संसार में पढ़ने के अलावा और कोई काम धंधा नहीं है। सबकी बुद्धि इसी में ही चल रही होती है कि भैया कैसे करेगा बच्चा मजदूरी, पढ़ाई। और इस मामले में सबसे पहले फुदकता है हमारा अपना प्यारा पर्सनल फ्रेंडली नेबरहुड प्रिंसिपल। बिठा देगा पंचायत ऑडिटोरियम में और सबसे पहले पूछेगा, how many of you would like to score 100 in all papers. अजी पूछो मत, सबके हाथ खड़े। और ऐसे नहीं सबने एक साथ हाथ उठाया हो, नहीं नहीं नहीं, सबसे पहले दो बच्चे हाथ उठाएंगे, उनको देख के चार और उठाएंगे, और ऐसे करते करते डेढ़ से डेढ़ बच्चे पीयर प्रेशर में आके हाथ खड़े कर ही देते हैं। भले ही निन्यानवे परसेंट बच्चों के औकात से, दिमाग से, नाक से, हर जगह से बाहर हो। फिर प्रिंसिपल आधे घंटे तक अपनी मोटिवेशनल कहानी चोदेगा और फिर जब जनता बिल्कुल पक चुकी हो, खर्राटे ले रही हो, एक बड़ी क्लास के गरीब और स्ट्रगलिंग टॉपर को बुलाएगा और ऐसे बोलेगा, friends meet this young lady, her skin may be dark but her future is very bright. इनके घर में बिजली की तार नहीं थी, बट स्टिल अपने सर पे मोमबत्ती रख के she studied day and night. Now look at her. अरे बहनचोद कुछ फर्क नहीं है, पहले भी अपने पैर के नाखून चबाती थी, अब भी चबाती है, एक परसेंट का अंतर नहीं है। उसके बाद छलांग लगाते हैं रिश्तेदार। इनका काम ही है ये बच्चों को बिना छुए डसना। मैं आराम से अपने कमरे में अपना मन धन स्थन सब लगाकर पढ़ रहा हूं, फिर हल्का सा दरवाजा खुलेगा और उसमें से एक मुंडी हिलेगी। ओह बेटा क्या कर रहे हो? अंकल लंड का डायग्राम बना रहा हूं, दोगे साथ मेरा। इसके बाद फीमेल पार्ट्स है और असली चीज तो उसके बाद आती है माइटोकॉन्ड्रिया, वो बहुत सही ऑर्गेज्म ऑर्गेनिज्म है। अब आ जाते हैं माँ बाप पे।
माँ बाप मैं यो
हाँ कुछ माँ बाप होते हैं जो अपने बच्चों के फ़ोन ले लेते हैं। या, यार आपने टीवी लिया, हमने कुछ कहा नहीं। आपने लैपटॉप और कंप्यूटर लिया, हमने कुछ कहा नहीं। फ़ोन तो ज़िंदगी होती है, क्यों तड़पा रहे हो बच्चे को? अरे यार, अगर फ़ोन पे 240 पी पे यूपॉन देखी है तो ज़िंदा हो तुम। कैसे दूर करे बालक अपने दिमाग की खुजली? चलो फ़ोन लिया तो लिया, नमकीन क्यों छुपा रहे हो यार? वो तो खाने की चीज़ है। मतलब बच्चा नमकीन के भी सपने ना ले ले, कतई तिहाड़ जेल वाली फीलिंग देनी है।
बेटा हमारा ऐसा काम करेगा।
एग्ज़ाम्स की तैयारी शुरू करना भी आसान काम नहीं है। किताब खुली भी नहीं होगी, एग्ज़ाम के बाद के सीन बनने पहले शुरू हो जाएँगे। रात को डेढ़ बजे दोस्त का फ़ोन आएगा। हेलो।
हेलो हाँ क्या तूने फ़ोन किया है?
हाँ। अच्छा सुन, एग्ज़ाम के बाद गोवा जाने का सीन बन रहा है।
अच्छा कौन कौन?
देख मैं और तू तो है ही हैं, बाकी सामर्थ, पृथ्वी, राज और चौहान।
अच्छा सही है फिर।
और हाँ हो सकता पारस भी आए।
पारस? नहीं नहीं फिर मैं नहीं जाऊँगा।
क्यों? अबे सही आदमी है पारस, पैसे भी ज़्यादा ले आएगा।
नहीं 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 तू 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 तेरा एक काम कर तुम लोग जाओ मैं छप्पन के साथ चला जाऊँगा।
छप्पन, अब तू भाइयों को भूल गया।
अबे नहीं यार हट तेरी माँ की चूत।
हट चूतिए, हट हट। जब एग्ज़ाम्स खत्म हो जाएँगे ना तब गोवा जाना तो छोड़ो, गोवा शब्द ज़ुबान से एक बार फिसलेगा भी नहीं। अब कुछ लौंडे ऐसे होते हैं जो अपनी फ्रेंड लिस्ट में जितनी भी लड़कियाँ होती हैं सबको मैसेज कर देंगे और दीवार पे सर मारने वाली ये बात है, सबको एक ही मैसेज कॉपी पेस्ट कर दिया जाता है। चैट। अब किसी ने रिप्लाई नहीं किया तो ये सोचते रह जाएँगे क्यों नहीं किया, बह जाएँगे भावनाओं में। और भगवान ना करे अगर गलती से कर दिया तो भैया अब अब तुम्हें बोलने की ज़रूरत है क्या? समझ जाओ ना अपने आप ही, करके दिखाना पड़ेगा क्या? क्या है यार? एकला चलो, एकला चलो, एकला चलो रे। अब टीचर्स भी कम नहीं है, उनसे पूछने जाओ ना। अ, सर कौन सी बुक से पेपर आएगा?
आर डी बर्मन हरमन बवेजा और अरिजीत सिंह।
सर ये कौन सी बुक से? तो मैं पहली बार।
और बेटा Bajirao Singham is a must.
यार मुझे ये बात बताओ, ये किस महाचूतड़ ने कहा था कि सुबह सुबह उठने से अच्छी पढ़ाई होती है? अरे घंटा सुबह सुबह अच्छे प्रेशर के अलावा और कुछ नहीं होता है। अधमरा सा दिमाग होगा, भकलंडी सी सूरत, आँखों में पपड़ी, आए हाय।
मगर ये तो कोई न जाने।
अब यही हरकतें करते करते एग्ज़ाम आने में सिर्फ़ पंद्रह दिन रह जाते हैं। तब होश भी आता है और जोश भी। तब बुद्धि थोड़ी सी घूमती है और समझ में आता है कि भैया अब दोस्त की मम्मी से काम नहीं चलने वाला, जो ट्यूशन शुरू होने से पहले पाँच मिनट सुट्टा मारने देती है। अब मामला प्राइवेट करना पड़ेगा। और जो बच्चे भगवान में नहीं मानते, एग्ज़ाम से पहले
मैंने उन्हें नहीं देखा उन्होंने मुझे नहीं देखा मैं उन्हें नहीं जानता वो मुझे नहीं जानते। I am a proud atheist.
Exam के दौरान सारे धर्मों के भगवान याद आ जाते हैं और अजीब अजीब टोटके करते डोलेंगे। काले कुत्ते को रोटी खिलाओ, रात को पीपल पेड़ के आसपास चक्कर लगाओ और सूरज की तरफ़ देख के मत मुंह तो। अब एग्ज़ाम के एक दिन पहले सबके दिमाग में तीन चीज़ें चल रही होती हैं। मुझे सब आता, मैं पेपर तबाह कर दूँगा। दूसरा, मुझे कुछ नहीं आता, मैं आत्महत्या कर लूँगा। तीसरा, मैं यहाँ से भागकर कहीं दूर पहाड़ों में अपना मुंडन करवा के एक बुद्ध का जीवन व्यतीत करूँगा।
पेपर देते वक्त भी कम हरकतें नहीं होती, नेक्स्ट लेवल की चीटिंग होती है, बिल्कुल ही निंजा योद्धा बन जाएँगे, पता नहीं कब मुंडी 360 डिग्री घूम जाएगी। और कुछ बच्चे तो गजनी बन जाते हैं, शरीर के अलग अलग हिस्सों पे लिखा है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का जवाब। और गलती से किसी ने पेपर देते वक्त एक्स्ट्रा शीट ले ली तो सब लोग अपना पेपर छोड़ के उसे ऐसे देखेंगे जैसे उससे समझदार जीव आज तक पैदा नहीं हुआ, कोई पास फेल हो ना हो वो तो पक्का टॉप करेगा। बाद में पता चलता है सवालों को पच्चीस तीस बार पेपर में चेप आया। और आखिरी पेज पे तो ग्राफिक डिजाइनिंग ही कर डाली, तारे बना रखे हैं, फूल बना रखे हैं, और छोटा सा पेपर के कोने में छोटा सा लिखा है ऑल डी बेस्ट। फिर हिंदी के एग्जाम में पत्र लेखन इतने फालतू, इतने फालतू। अपने पड़ोसी को क्रिकेट की बॉल वापस करने का निमंत्रण देते हुए पत्र लिखो और उन्हें यह भी बताओ तुम्हारा छोटा भाई खेलकूद में ज्यादा ध्यान दे रहा है, पढ़ नहीं रहा है। नहीं नहीं, पढ़े लिखे लोग ऐसे ही तो करते हैं। अगर पड़ोसी के घर में बॉल चली जाए तो तुम क्या करोगे? उनके घर पे घंटी बजा के उनसे बॉल मांगोगे? अरे हट अनपढ़ गरीब, बाकायदा पत्र लिखना पड़ेगा। और एक दो हफ्ते बाद जब तुम्हारे पड़ोसी के पास वो पत्र आएगा तो मिल जाएगी बॉल। यही है यार पढ़े लिखे लोगों का तरीका। अब ये सिर्फ मेरे साथ ही होता है या फिर कुछ डायग्राम की प्रिंटिंग क्वालिटी इतनी ज्यादा खत्म होती है, सबसे सस्ता प्रिंटर से प्रिंट करेंगे और उसके बाद उसे देख के कहेंगे नहीं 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 अभी भी आकार समझ में आ रहा है, एक काम करो इस पे कोयला रगड़ो।
पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा।
अब जब सारे एग्जाम्स खत्म हो चुके होते हैं, बच्चे पागलों की तरह अपनी शर्ट फाड़ रहे होते हैं, तब तुम माँ बाप पे जाओ, भाई बहन पे जाओ, पूरे खानदान पे जाओ, लेकिन पढ़ाई पे मत जाना, कसम से बता रहा हूं मैं तुम्हारा सर खोल दूंगा। यही बकचोदी से बच्चे हर साल गुजरते हैं। हैशटैग रिस्पेक्ट फॉर बालक। तो यार बस यार आज के लिए सिर्फ इतना ही। मुझे पता है ये वीडियो लेट है, लेकिन यार मैं क्या करूं, क्या करूं, मेरे कमरे में इतनी ज्यादा तोड़फोड़ हो रखी है। ये वीडियो मैंने किश्तों में बनाई है, प, प, पूछो मत यार। और हाँ, हमारे चैनल पे सात लाख से ज्यादा लोगों ने अपनी मुंडी उल्टी पुल्टी कर ली है, तो यार उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो। आज मैं कोई एम नहीं रखूंगा, आज तुम लोग अपने औकात दिखाओगे, देखते हैं कितने हो पाते हैं। और अगर तुम लोग मेरे को पहली बार चिल्लाते हुए सुन रहे हो तो यार सब्सक्राइब करो, उस लाल वाले बटन के साथ तुम लोग दंगल करो या फिर जंगल में मंगल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब यार मैं भी जा रहा हूं, गर्मी बर्दाश्त नहीं हो रही है। बाय। मोहित, अब तू पहाड़ों पे जिएगा।
काट के फेंक दे भोसड़ी तलाम फेंक दे गंगा में, जमुना में फेंक दे बे काट के।
भोसड़ी कुछ नहीं कर सकते, झाड़ नहीं उखाड़ सकते तो क्या करिए तै।
हाँ बताए तो दाई थी, अब वही तुमका सुनाई तो है।
झाड़ पता नहीं थे अपन झाड़ उखाड़ नहीं सकते तो का कुछ कर पाइए तै।
हाँ।
तो गाइस आपने भी वीडियो देखी, मैंने भी वीडियो देखी। एंड गाइस जो प्रेशर होता है ये सबके ऊपर होता है एग्जाम्स के टाइम, तो ये बिल्कुल होता है। ये।
ये जो प्रेशर आता है मोस्टली रिलेटिव से फ्रेंड्स से, जब अगर आप कि आपके फ्रेंड्स ने इतना सब कुछ कर लिया और आपने कुछ नहीं करा तो आपको बहुत ज़्यादा रिग्रेट होता है एंड वो जो प्रेशर होता है वो बिल्कुल अच्छा नहीं होता। इसलिए हमें सब कुछ टाइम टेबल के हिसाब से करना चाहिए ताकि जो प्रेशर्स हैं ये हमारे ऊपर ना आए। एंड कभी जो मेरे एग्ज़ाम्स थे वो कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन की वजह से कैंसिल हो गया and I am very happy about it and जो लोग आपके क्या थॉट्स हैं, आपके कैंसिल हुए हैं, नहीं हुए तो कमेंट डाउन बिलो कि आपके साथ क्या हो रहा है, आपके एग्ज़ाम्स हो रहे कि नहीं हो रहे, आपकी कैसी प्रिपरेशन है, ये सब कुछ आप बताइए। And I will love to read them video was very funny and जो जो सिचुएशंस हर बच्चा फेस करता है एग्ज़ाम्स के टाइम जो मैं फेस करती हूँ, जो सब फेस करते हैं, वो उसको अच्छे से डिटेल करा गया, उसके बारे में बताया गया कि क्या क्या प्लान्स बनते हैं पहले, फिर प्रिंसिपल्स आके बोलते हैं, अपने लेक्चर देते हैं वो। सो, ऐसी नौबत मत आने देना कि तुम्हें प्रेशर हो, ये सब तो पहले से प्रिपेयर करो। And all the best for exams अगर हो रहे हैं या होने वाले हैं या फ्यूचर में तुम्हें डेट शीट मिल गई है लेकिन हुए नहीं so all the best for them and I hope you all are safe stay at home.